आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंट्रिस्टिंग और एक बहुत ही वरीसम टॉपिक पर जिससे हर कोई परिशान हुआ वा है बाट इस एक्नी स्कार्ज जिंदेगी किसी ना किसी हिस्ते में इंसान को एक्नी ज़रूर हुई होगी कि दस में से 8 लोगों को एक्नी का इसू हुआ ही है और इनमे से कुछ परसेंटेज और कुछ परसेंटेज और फीपल आरवाज सकर्भाया सफरेंगे उपु क्शों सबर्जा यह अभी तरक लेर नहीं हो पाया कि कौन से इक्स्टीम टाइप ऐसी है जिसमें एक्नी जो है वह अग्नी स्कार्स की तरफ चली जाती है और कुछ की जो है बिल्कुल दाने खतम हो जाते तो स्किन सही हो जाती है जाधतर मेल्स में देखा गया है कि जब उनको टीन एज में एक्नी होथी है तो वह सिस्टिक एक्नी होथी है यानि मोटे-मोटे फोड़े वाले दाने जो स्किन के अंदर जादा होते और उबरान-बरान सा महसूस होता है दर्द वाला दाने हो जाते हैं उनमें जाधतर चांस कि वो जब acne resolve होती है ठीक होती है तो acne scars की तरह जाती है अब acne scars एक दफ़ा जब आ गए पहले तो कोशिश करें कि आप जल्दी से जल्दी उसकी treatment करवा लें अगर तो किसी भी वज़ा से treatment नहीं हो पाई या treatment होने के बवजूद भी अब क्या किया जाए तो अब क्या किया जाए तो अब परेशान होने की बात नहीं है हमारे पास हैश के लिए बहुत सारी treatment options available है आप acne scars के लिए सबसे पहले तो आपको जो है अपनी आपको जाए जो है oil free रखना है लेकिन moisturize रखना है ठीक है ताकि skin जो है वह बहुत जादे dry होगी तो oil produce कर जाए जाए तो आपने उसको as much as possible आपने skin का texture जो है वो ड्राइ आउट रखना है फिर उसकी बाद हमारे पास सिलिकॉन बेस जल होते हैं जो आपको बतारी हूँ कि आप घर में जो है home based creams क्या इस्तेमाल कर सकते हैं तो silicon based gels आप अपने dermatologist से prescribe करवा सकते हैं या niacinamide and zinc का combination होता है serums में वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं उससे over the time आइस्ता आइस्ता skin का जो collagen है वो बूस्ट होता है और आपकी जो scars है वो बहतर होना शुरू होते हैं acne के scars के जो है वो different types है इसलिए हमारे पास ice-pick scars आता हते है ऐसा जैसे के बरफ के ओपर अगर आप छनी मारो तो वो जो ice-pick की तरह एक सुराख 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 सो जाते हैं एक तरह का scar वो है एक तरह के हमारे पास scars होते हैं जो box scars कहलाते हैं ऐसे box की तरह की scars होते हैं अब treatments क्या हैं मैंने आपको serums और वो सब तो बता दिया अब जब तक हम कोई invasive या minimally invasive procedures पर नहीं जाएंगे acne scars आपके ठीक नहीं हो सकते हैं क्योंकि वहाँ पर जब acne हुई थी उसके बाद जो healing process हैं वहाँ पर collagen कम हो गया skin जो आपकी बनाता है जो skin को texture देता है वो protein होता है हमारा collagen वो खतम होगी है वो खराब होगी है उसकी जगा हमारी fibrosis हो गई है अब हमें करना यह है scars में कि हमें उस fibrosis को खतम करना है वहाँ पर collagen को produce करवाना है तो वो सिर्फ creams वगएरा से तो possible नहीं है तो इसलिए हमें procedures क की तरह जाना होता है procedure में सबसे famous और सबसे जबर्दस चो procedure है that is micro-needling, micro-needling आपकी skin को minimally invasive तरीके से प्रिक करता है वहाँ पे जो है वो थोड़ा सा पंचर होती है skin और brain तक message जाता है कि यहाँ repair होना है जब वो repair होता है तो उसमें आपकी healing के सासाथ collagen बनता और आपकी skin आ PRP के अंदर भी growth factors आपकी skin को better बनाता है फिर हमारे पास बहुत अच्छे serums मौजूद है जो आपकी skin को level out करने में help करता है हमने बाद की micro needling की micro needling के बाद हमारे पास एक option आता है subsistion, subsistion क्या है? subsistion is an expert technique और वो आपकी skin के जो fibrosis है आपको video में दिख रहोगा कि कुछ fibrosis बन जाते हैं जब आपकी scar हो जाती है skin तो bands बन जाते हैं यह bands को तोड़ता है subsistion और यह बहुत ही तरीके से की जाती है और बहुत ही जादा guided और specialized आपकी procedure supervised होता है तो वो भी आप करवा सकते हैं उसके साथ micro needling का combination works wonders now coming to peels कुछ ऐसी peels होती है TCA peels होती है जिसको हम लगाते हैं और उसके बाद वो scars बैतर होते हैं और peels के लावा मैं पस लेजर्स हैं लेजर्स भी काफी इस्तमाल किये जाते हैं जिसमें carbon dioxide laser resurfacing laser है वो बहुत अच्छा work कर रहा है यह सारी treatments mix and match करते हुए आपकी जो है वो scars को बैतर बनाया जा सकता है तो अगर आपको कोई भी इसतरह का problem है acne scars हो रहे हैं या acne शुरू हुई है या कोई भी इसतरह का skin का problem है जिससे आपको जुरूरत है कि आप आए हमारे पास और treatment करवाएं और घर पर टोटके और अपनी तरफ से चीज़े सिमाल ना करें see you then in hash clinics thank you so much